यह Rake testing प्रोसीजर का वीडियो sealdah division द्वारा प्रस्तुत किया जा रहा है। सबसे पहले पूरे रेक को विजुअली चेक किया जाता है और सुनिश्चित किया जाता है कि सारे एयर होजेस कनेक्टेड हैं या नहीं। रिग का कंप्रेस्ड एयर रेक में चार्ज करने से पहले मॉइस्चर सेपरेटर का ड्रेन कॉक खोलकर अक्यूमुलेटेड मॉइस्चर को निकाल देना चाहिए। रेक के एंड coach में डमी गेज लगाने से पहले कंप्रेस्ड एयर द्वारा रेक के दोनों मेन लाइन का अक्यूमुलेटेड मॉइस्चर और डर्ट निकाल लेना चाहिए। उसके बाद अंतिम coach में डमी गेज को दोनों पाम एंड में लगाकर हवा लाइन चालू करके गेज रीडिंग देख लेना चाहिए। बीपी एफपी प्रेशर को दोबारा ज़ीरो करने के बाद केवल एफपी प्रेशर को चार्ज करके देखना पड़ेगा कि बीपी गेज में लीकेज प्रेशर आ रहा है या नहीं। अगर आ रहा है तो पार्ट टेस्ट करके डिफेक्टिव डीवी को चेंज करना पड़ेगा। फिर बीपी एफपी प्रेशर को ज़ीरो करके केवल बीपी को चार्ज करके देखना पड़ेगा कि एफपी गेज में लीकेज प्रेशर आ रहा है या नहीं। अगर आएगा तो पार्ट टेस्ट करके डिफेक्टिव एनआरवी को रिप्लेस करना पड़ेगा। उसके बाद बीपी प्रेशर एक KG per centimetre square drop करके रेक के दोनों साइड और पिट के बीच से जाकर हर एक एयर ब्रेक कंपोनेंट एवं लाइन लीकेज को चेक करना पड़ेगा। इस चेकिंग के दौरान DV, DV panel, emergency brake accelerator, सारे isolating cocks, hoses, flexible pipes, metal pipes एवं सारे जॉइंट्स के लीकेज ध्यान से चेक करना पड़ेगा। lhb रेक में डब्ल्यूएसपी चेकिंग करना पड़ता है। डब्ल्यूएसपी पैनल में जाके उसके कोड को देखकर कंसर्न्ड डिफेक्टिव कंपोनेंट को रिप्लेस करना पड़ेगा। अगर कोड 99 रहेगा तो सिस्टम ओके है। इसके बाद टेस्ट मोड चला के डब्ल्यूएसपी का फंक्शनैलिटी चेक करना पड़ेगा। इस टाइम दोनों स्टाफ को ट्रॉली के नीचे पिट के अंदर रहना पड़ेगा। डंप वाल्व एग्जॉस्टेड होने के साथ साथ कंसर्न्ड एक्सल के ब्रेक कैलिपर को फिजिकली हिला के ब्रेक रिलीज को इंश्योर करना पड़ेगा। coach का passenger emergency braking system check किया जाता है। lhb coach में अलार्म पुल बॉक्स को पुल करके एवं icf coach में अलार्म चेन पुल करके ब्रेक एप्लीकेशन इंश्योर किया जाता है। साथ साथ रीसेटिंग मैकेनिज्म को रीसेटिंग प्रोसीजर द्वारा इंश्योर किया जाता है।
एयर सस्पेंशन फिटेड coach में पहले visually installation lever, horizontal lever, flexible pipes, bellow, bellow condition इत्यादि चेक किया जाता है। फीबा एक्टिवेट करके फीबा जंक्शन को भी चेक किया जाता है। बेलो से फीबा तक एयरलाइन के ऊपर वेंटिंग आइसोलेटिंग कॉक को पार्शियल क्लोज करके बेलो का प्रेशर ड्रॉप करके हॉरिजॉन्टल लीवर का पॉजिटिव एंगल चेक करने के साथ साथ लेवलिंग वाल्व का प्रॉपर फंक्शनिंग चेक किया जाता है। एयरलाइन चेक करने के दौरान प्रत्येक coach का एयर सस्पेंशन रिजर्वायर का ड्रेन कॉक ओपन करके मॉइस्चर ड्रेन आउट किया जाता है। lhb पावर कार एवं एल एस एल आर डी में हैंड ब्रेक सिस्टम इंडिकेटर के साथ मौजूद है। हैंड ब्रेक व्हील ऑपरेट करने के बाद ब्रेक कैलिपर का ना हिलना एवं ब्रेक इंडिकेटर का रेड होना यह सुनिश्चित करता है कि हैंड ब्रेक मैकेनिज्म ठीक है। उसी प्रकार हैंड ब्रेक रिलीज मैकेनिज्म को सुनिश्चित करने के लिए हैंड ब्रेक ऑफ करके ब्रेक इंडिकेटर का ग्रीन होना एवं ब्रेक कैलिपर का हिलना अनिवार्य है। अंत में प्रत्येक coach का एप्लीकेशन एवं रिलीज टाइम रिकॉर्ड करने के बाद ड्रॉप टेस्ट करके रेक के लीकेज रेट को परमिसिबल लिमिट के अंदर रखना सुनिश्चित करना पड़ेगा। स्टॉप बोर्ड हटाने से पहले सामने वाले पाँच coach छोड़कर सारे coach मैनुअली रिलीज करना आवश्यक है।